आप लोगों का प्रश्न है, रात को नेगेटिव सपने आने की वजह और उसके लिए क्या कर सकते हैं। स्वप्नों का संसार दोस्तों बड़ा विचित्र है और स्वप्न विज्ञान की अपनी एक शाखा है। इसके ऊपर आध्यात्मिक विज्ञान ने भी बहुत मेहनत की है, आज का विज्ञान भी इसके ऊपर बहुत कुछ रिसर्च कर रहा है। जो स्वप्न हमें आते हैं उनका कोई ना कोई संबंध हमारी पास्ट लाइफ से भी होता है। कभी-कभी दिन में जो कुछ हम देखते हैं उसकी वजह से भी होता है। कभी-कभी हमारे मन के विचार जो मन में रह रहे होते हैं उनसे भी होता है। कभी-कभी लोग हमारे के लिए कुछ सोचते हैं वो मैसेज भी होता है। कभी-कभी कुछ शक्तियाँ हमें स्वप्न में संकेत देती हैं, वो भी होता है। कभी-कभी हमारे पितृ लोग, हमारे देवलोक से भी कभी-कभी स्वप्न में मैसेज आता है। और कभी हम दिन में जो सोच रहे होते हैं, टीवी में देख रहे होते हैं, अखबार में पढ़ रहे होते हैं, वो भी स्वप्न में आ जाता है। आपने पूछा कि जो नेगेटिव स्वप्न आते हैं उनके लिए क्या करना चाहिए। सपने बेटा नेचुरल हैं और आप कैसे जानते हो कि ये स्वप्न नेगेटिव है कि पॉजिटिव है? कभी-कभी हम जिस स्वप्न को पॉजिटिव मानते हैं वो नेगेटिव होता है और कभी-कभी जिसको नेगेटिव मानते हैं वो भी पॉजिटिव होता है। इसके स्वप्न के ऊपर एक लंबी श्रृंखला की ज़रूरत है। धीरे-धीरे कोशिश करेंगे आपसे उस चर्चा को बढ़ाएं। और कौन सा स्वप्न किस कार्य के लिए है, क्या संकेत देता है। जैसे आप स्वप्न में देखते हो, बहुत डर जाते हो, घबरा जाते हो। कभी-कभी आप स्वप्न में देखते हो कि आपकी किसी ने हत्या कर दी, किसी ने स्वप्न में आपको जहर दे दिया, किसी ने स्वप्न में लूट लिया आपको। कभी-कभी आप रास्ता भूल जाते हो स्वप्न में, कभी-कभी कहीं भटक जाते हो, अजीब से देश में पहुंच जाते हो।
तो ये स्वप्न वास्तव में बुरा नहीं है। आप ऐसा देखें कि भगवान जी ने, उस परमात्मा ने, उस शिव शक्ति ने स्वप्न में ही आपको सजा दे दी। जो कुछ आपके साथ कष्ट आने वाला था वो स्वप्न में ही आपको मिल गया। और जैसे ही आप किसी भयानक स्वप्न से उठें और जब जगते हो ना, लगता वो ईश्वर शुक्रिया तेरा, माँ भगवती शुक्रिया माता रानी, ये तो स्वप्न था, वास्तव में होता तो मैं क्या करता। कभी-कभी स्वप्न में हम अपनी डेथ को भी देखते हैं। तो स्वप्न का विज्ञान कहता है कि जो भी स्वप्न हमें आते हैं उनका कोई ना कोई मीनिंग होता है। तो जितने भी नेगेटिव स्वप्न आए आपको उसका नेगेटिव फल मिल गया, इसके लिए परमात्मा का शुक्रिया करें, माता रानी का thanks करें, भगवान का नाम लें, सुबह उठ करके गरीबों को दान करें, बच्चों को खाना खिलाएं, मंदिर में दान करें, सेवा करें, Sadhana करें, शुक्रिया करें। इसके विपरीत आप स्वप्न में देखते हो कि मैं बहुत बड़ा राजा बन गया, मैं इलेक्शन जीत गया, मेरा बिजनेस बहुत बड़ा हो गया, तो आप बहुत खुश हो जाते हो कि ये तो स्वप्न जो है मज़ा आ गया, सच में ऐसा हो गया। दोस्तों, जब ऐसा स्वप्न आप देखो उसी टाइम उठ जाओ। उठने के पश्चात अपने इष्ट देव से, अपने guru से प्रार्थना करो कि मुझे ये रियल लाइफ में चाहिए। हे भगवान, मैं क्या करूं और जो कुछ मैंने ये देखा है मेरी रियल लाइफ में हो जाए। मैं क्या करूं, मेरी रियल लाइफ ऐसी ही हो जाए जैसी मैंने स्वप्न में देखी है। और उस स्वप्न को देखने के बाद जो भी उसके लिए रास्ते अपनाए जा सकते हैं, जी जान से लग जाएं। एक बात तो परमात्मा ने आपको मैसेज दे दिया कि तुम इसके काबिल हो, ऐसा हो सकता है, तुम इस मुकाम पे पहुंच सकते हो, बस उस मुकाम के लिए कोशिश शुरू कर दो, परमात्मा आपके स्वप्न, अ, पूर्ण करेंगे। कभी-कभी आप देखते हो स्वप्न में क्या आप फ्लाई कर रहे हो, पहाड़ चढ़ रहे हो, सीढ़ियाँ चढ़ रहे हो, पेड़ों पे चढ़ रहे हो, तो ये स्वप्न बहुत अच्छा मैसेज देता है आपको कि आप अभी प्रोग्रेस करने वाले हो, जिस रास्ते में जा रहे हो जाओ। कितने ही साइंटिस्टों को स्वप्न में ही कोई कर रहे थे खोज, ढूंढ रहे थे, कुछ नहीं मिला, स्वप्न में ही मिला। कितने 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 लोगों की उलझने स्वप्न में ही सुलझी। तो मैं एक मंत्र आपको दे रहा हूँ, उस मंत्र की Sadhana करके सोएं। रात को सोने से पहले दो माला तीन माला करें और आपको स्वप्न में आपके प्रश्न का उत्तर मिलने लगेगा। ओम हरीम नमो वाराही आघोरे स्वप्नम दर्शय ठै ठै स्वाहा। और आप पे माँ कृपा करें, भगवती आपको शक्ति दें, आगे बढ़ें।